Welcome back friends, this is Deepak Dhyani. Pattern की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम पैटर्न नंबर 14 सीखने वाले हैं। I hope आप ये सारी चीज़ों को एंजॉय कर रहे होंगे और सीख रहे होंगे। आज का पैटर्न बिल्कुल अलग होने वाला है और बहुत ही इंटरेस्टिंग और काम का है। तो देखिए इसमें क्या है, 5 रो हैं, बट इसमें ये फिक्स नहीं है कि कॉलम कितनी है। आप देखेंगे पहली रो में एक कॉलम है, दूसरी रो में 3 कॉलम है, तीसरी रो में 5 कॉलम है, चौथी रो में 7 कॉलम है और पांचवी रो में 9 कॉलम है। मतलब ऑड की फॉर्म में आ रहे हैं कॉलम 1 3 5 7 9। तो ये काम कैसे होगा? हमने ऐसा तो बनाया है, फर्स्ट रो में एक स्टार था, दूसरी में 2 थे, तीसरी में 3 थे, चौथी में 4 थे और पांचवी में 5 थे। अब ये काम कैसे होगा? हो जाएगा, बहुत आसान है, saral programming है तो सब कुछ मुमकिन है, वो भी आसानी से। तो सरल तरीके से हम सीखेंगे, जैसा हमारा चैनल का नेम है। गाइज अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तो स्टार्ट करते हैं। तो मैं सबसे पहले वही लिखूंगा, फॉर I equal to 1 से I less than equal to 5 और I plus plus. मतलब मैंने ये बता दिया है अपने सिस्टम को कि 1 से लेके 5 तक रो हैं। अब जे जो कॉलम आ रही हैं इसका क्या होगा, इसका भी हम देखेंगे व्यवस्था। J equal to 1 से j less than equal to 2 into I minus 1, ये लॉजिक यहाँ पर इम्प्लीमेंट होगा। तो मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, पूरी जानकारी दूंगा, अपने पास वीडियो लास्ट तक देखना है। और एस्ट्रिक में लिख देता हूँ और इसके बाहर आपका क्या हो रहा है, एंडल। तो मैंने लिख दिया एंडल फॉर न्यू लाइन। तो देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले i की वैल्यू 1 हुई, 1 less than equal to 5, condition is true, condition true है। J 1 से लेके कहां तक चलेगा, j less than equal to 2 into I minus a 1। अब आप कहेंगे सर ये क्या है, तो इसका मतलब ये है 2 इंटू आई क्या है अभी 1 माइनस 1। तो सबसे पहले 2 इंटू 1 क्या होगा, 2 और माइनस 1, मतलब ये कितनी बार चलेगा, एक बार चलेगा। तो j 1 से लेके 1 तक चलेगा। तो फर्स्ट बार में आपका ये वाला स्टार आ गया है। जब j की वैल्यू 2 होगी तो 2 less than equal to 1 condition क्या हो जाएगी, फॉल्स, और ये कर्सर आपका बाहर आ गया नई लाइन पे। अब यहां से i की वैल्यू होगी 2, 2 less than equal to 5 condition is true, तो इनर में एंट्री हो गई। J 1 से लेके कहां तक चलेगा, 2 इंटू आई माइनस 1। अब 2 इंटू आई को फिर से कैलकुलेट करते हैं, 2 2 है, आई होके आया है 2 माइनस 1, तो 2 2 ज़ा 4 माइनस 1 क्या हो जाएगा, 3।
तो आपका जो j है 1 से लेके कहाँ तक चलेगा, 3 तक चलेगा। तो आपके 3 स्टार यहाँ पर आ जाएंगे आसानी से। जब j की वैल्यू 4 होगी तो 4 less than equal to 3 condition आपकी फॉल्स हो गई है। अब i की वैल्यू यहाँ से 3 होगी, 3 less than equal to 5 condition is true. J 1 से लेके कहाँ तक चलेगा, 2 into I, 2 into 2 2 है, i की वैल्यू 3 है, माइनस 1, 2 3 जा 6, माइनस 1 क्या हो जाएगा 5। तो j 1 से लेके कहाँ तक चलेगा, 5 तक। तो मेरे 5 स्टार यहाँ आ जाएंगे, ये 5 स्टार आ गए। जैसे j की वैल्यू 6 हुई आपका लूप एग्जिट कर गया और बाहर आ गया। I की वैल्यू हो जाएगी 4, तो j 1 से लेके कहाँ तक चलेगा, 2 इंटू आई, 2 इंटू आई क्या है 4 माइनस 1, 2 4 जा 8 माइनस 1 7 तक चलेगा। तो मेरे 7 स्टार ये वाले आ जाएंगे। अब बहुत आसानी से हो जा रहा है सब कुछ। अब j की वैल्यू जब 8 होगी कंडीशन हो जाएगी फॉल्स, लूप एग्जिट कर जाएगा। अब i होगा 5, 5 less than equal to 5 condition is true. J 1 से लेके कहाँ तक चलेगा, 2 इंटू I minus 1, 2 क्या है 2, i क्या है आपका 5 और माइनस 1, 2 5 जा 10 माइनस 1 9। It means आपका जो इनर लूप है अभी 1 2 9 चलेगा। तो आपके 9 स्टार आ गए हैं ये वाले। जब आपके j की वैल्यू 10 होगी, 10 less than equal to 9 condition is false, आपका लूप बाहर आ गया, सी आउट एंडल। I की वैल्यू 6 होगी, 6 less than equal to 5 condition false हो गई, आउटर फॉल्स तो इनर ऑटोमेटिकली फॉल्स हो जाएगा। तो इसको इंप्लीमेंट करके देख लेते हैं। तो इधर आ गए हम, तो मैं लिखता हूँ फॉर I equal to 1 से I less than equal to 5 और I plus plus, for j equal to 1 से j less than equal to 2 into I minus 1, यहाँ पर इसी बात के नंबर हैं, और j plus plus, C out double quotes में एस्ट्रिक डाल देता हूँ मैं, और ये उसके बाहर हम लिख देते हैं C out endl for new line, save कर दिया और रन करके देख लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं फर्स्ट में 1 स्टार, फिर 3, फिर 5, फिर 7, फिर 9। गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.